शहर से जमा हो रहे कचरे की प्रोसेसिंग के लिए जल्द ही महानगर पालिका और नीदरलैंड की M U S B D I company के बीच करार होने वाला है। कंपनी भांडेवाड़ी डंपिंग यार्ड से कचरा उठाकर प्रोसेसिंग करेगी।
ऐसे में यहाँ कचरा उठाने वालों को उक्त विदेशी कंपनी में नौकरी मिलनी चाहिए। इस मांग के साथ शिवसेना द्वारा भांडेवाड़ी डंपिंग यार्ड परिसर में संविधान दिवस मनाया गया। शिवसेना के शहर प्रमुख नितिन तिवारी ने कहा कि मनपा द्वारा कंपनी को इस प्रकल्प के लिए भांडेवाड़ी परिसर में 30 एकड़ सरकारी जमीन देना प्रस्तावित है। इस जगह पर कंपनी द्वारा शहर से एकत्रित होने वाले गीले कचरे से बायोगैस और खाद का निर्माण किया जाएगा। वहीं सूखे कचरे का विलगीकरण उसे दोबारा उपयोग लायक बनाया जाएगा। इसके लिए कंपनी को कई कामगारों की जरूरत पड़ेगी। तिवारी ने कहा कि भांडेवाड़ी कचरा डंप पर आने वाले कचरे से कबाड़ चुनकर अपनी जीविका चलाने वाले करीब 150 रैक पिकर यहां से कचरा चुनने का काम करते हैं और कचरे में मिले कबाड़ को बेचकर अपना घर चलाते हैं। ऐसे रैक पिकर में युवा, महिलाएं और बुजुर्ग शामिल हैं। उनकी तीसरी पीढ़ी यह कार्य कर रही है। ऐसे में सरकार और मनपा की जिम्मेदारी बनती है कि आने वाली नीदरलैंड की S U S B D I company के साथ होने वाले करार में इन रैक पिकरों को कामगार के रूप में रोजगार देना निश्चित किया जाए, ताकि शहर के विकास के साथ साथ बदबूदार वातावरण में स्वास्थ्य को ताक पर रखकर जीविका चलाने वाले इन मजबूर गरीबों का भी विकास संभव हो। उन्होंने कहा कि इस बारे में जल्द ही केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और मनपा आयुक्त से मिलकर मांग करेंगे।
परिवार चलाते हैं। हाल ही में आदरणीय नितिन गडकरी साहब, आदरणीय देवेंद्र फडणवीस साहब की कोशिशों के बाद nagpur महानगर पालिका में इस भांडेवाड़ी परिसर में इस कचरे की प्रक्रिया के लिए एक विदेशी कंपनी से करार हुआ है। मतलब वो कंपनी इस nagpur के कचरे को विलगीकरण करके उससे बायोगैस बनाएगी।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.